Hello guys, welcome to my channel. आप देख रहे हैं how to fix tech. दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपकी Screen Flickering, Blinking या Flashing का इशू आपको, तो इस केस में क्या होता है दोस्तों, आपकी स्क्रीन जो है यहाँ पर अपने आप हिलने लगती है यहाँ पर, और ये टास्क बार जो है यहाँ पर ये भी अपने आप पॉपअप करता है, अपने आप से हिलने लगता है यहाँ से। तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आपने फिक्स करना है इस इशू को। तो मैं आपको तीन स्टेप्स बताने वाला हूं दोस्तों, जो पावरफुल एंड वर्किंग स्टेप्स हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपको फिजिकली आप, आपको कैसे चेक करना है ये बताने वाला हूँ। कई बार क्या होता है दोस्तों, आपकी स्क्रीन जो है यहाँ से उसमें क्रैक्स आ जाते हैं, उसकी वजह से भी ये इशू आ सकता है आपके पास। और अगर आप डेस्कटॉप वगैरह यूज कर रहे होंगे दोस्तों तो ये इशू उसके साथ भी सेम हो सकता है। अगर आपकी स्क्रीन क्रैक हो रखी है कहीं से, फिजिकली डैमेज है, तो ये इशू आपको फेस करना पड़ सकता है। तो उस केस में दोस्तों आपको अपना हार्डवेयर चेंज कराना पड़ेगा। और दूसरा क्या होता है दोस्तों, अगर आप डेस्कटॉप यूज कर रहे होंगे तो आप अगर वीजीए केबल या एचडीएमआई केबल यूज कर रहे होंगे तो उस केस में दोस्तों एचडीएमआई या वीजीए केबल कई बार ख़राब हो जाती है, उसकी वजह से भी आपकी स्क्रीन जो है Blinking होती रहती है। तो उस केस में दोस्तों आप अपने लिए नई वीजीए केबल या एचडीएमआई केबल परचेज कर सकते हैं और रिप्लेस करके उसको इस इशू को आप फिक्स कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों ये सब आपने ट्राई कर लिया तो मैं आपको बताने वाला हूँ आपने कैसे फिर इस इशू को फिक्स करना है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बेसिक स्टेप्स से स्टार्ट करूँगा, और अगर आप इस तरीके से स्क्रीन अपनी यूज कर पा रहे हैं तो ये सबसे बेसिक स्टेप्स रहेगा उन यूजर्स के लिए। दूसरा मेथड और तीसरा मेथड मैं उनके लिए बताने जा रहा हूँ जो स्क्रीन अपनी यहाँ पर लॉगिन तो कर पा रहे हैं लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे हैं, उसके अलावा ऑप्शन चूज नहीं कर पा रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना आपका टाइम वेस्ट करे बेसिक स्टेप्स से। उसके लिए आपको डिवाइस मैनेजर में जाना पड़ेगा। यहाँ पर सारे ड्राइवर्स ही होते हैं दोस्तों डिवाइस मैनेजर में। उसके बाद दोस्तों आपको डिस्प्ले अडॉप्टर्स में जाना है यहाँ पर, क्योंकि यही रिस्पॉन्सिबल रहता है यहाँ पर अपनी डिस्प्ले के लिए। उसके बाद ये इसको एक्सपेंड करने के बाद आप देखेंगे उसका ड्राइवर जो है, मेरे केस में ये ग्राफिक्स driver है दोस्तों। जो ये ग्राफिक्स driver होता है दोस्तों, इसी की वजह से यहाँ पे स्क्रीन हम देख पाते हैं, ये आप देख सकते हैं। तो इसको update करना ज़रूरी है, आपको update होना चाहिए। उसके लिए आपको राइट क्लिक करना है इस पर, update का ऑप्शन है यहाँ पर, और सर्च ऑटोमेटिकली करने के लिए दोस्तों नेट से कनेक्ट करके रखना आपको इस तरीके से। यहाँ पर अगर आपके सिस्टम में ये ऑप्शन दिखा रहा है the best driver for your device are already installed, तो आपको इसको क्लोज कर देना है यहाँ से।
उसके बाद यहीं पर आना आपको, राइट क्लिक करना आपको। उसके बाद update पर जाना है यहाँ पर। उसके बाद आपको इस बार सेकंड वाला ऑप्शन चूज करना है, then ये वाला option, let me pick from a list of available drivers on my computer, ये क्लिक करना आपको। यहाँ से आपको ये क्लिक करके रखना है Intel H D graphics six twenty, जो भी आपके पास ऑप्शन आ रहा होगा दोस्तों फर्स्ट वाला चूज़ करना आपको। और अगर आपका फर्स्ट वाला चूज़ करने के बाद भी अगर इशू सॉल्व नहीं होता तो आप ये दूसरा वाला भी ट्राई कर सकते हैं जो आपके कंप्यूटर के लिए सूटेबल हो दोस्तों। आप नेक्स्ट ऐसे ही करेंगे, आप यहाँ से आपको अपना सिस्टम एक बार रीस्टार्ट करना पड़ेगा, आपका इशू जो है सॉल्व हो जाएगा अगर आपकी बेसिक प्रॉब्लम होगी तो। अगर इससे भी दोस्तों आपका इशू सॉल्व नहीं होता तो यहाँ से मैं एग्जिट करता हूँ, यहीं पर ही आना आपको। अब आप दोस्तों यहाँ पर मॉनिटर वाले को भी update कर सकते हैं, यहाँ से ड्राइवर को, ये जो ऑप्शन है इसको भी आप update कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आपका बेसिक स्टेप्स और फर्स्ट मेथड हो गया। अगर इस मेथड को फॉलो करने के बाद आपका एरर सॉल्व हो गया तो गुड। अगर सॉल्व नहीं होता दोस्तों तो मैं आपको दूसरा मेथड बताने जा रहा हूँ उन यूजर्स के लिए जो इस तरीके से अपने सिस्टम को देख नहीं पा रहे हैं, इस तरीके से अपने स्क्रीन को यहाँ पर यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। तो एडवांस ऑप्शंस में जाना है दोस्तों हमने, जिसको हम ऑटोमेटिक स्क्रीन भी बोलते हैं। तो एडवांस स्क्रीन को लाने के लिए दोस्तों आपको अपना सिस्टम दो से तीन बार फोर्सफुली शट डाउन करना है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जैसे ही उसका विंडो लोड हो गया दोस्तों आपको पावर का बटन प्रेस करके रखना है। कंप्यूटर वगैरह यूज कर रहे होंगे तो आप उसकी डायरेक्ट पावर केबल निकाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ये स्क्रीन मिलेगी, your PC did not start correctly.
अब जैसे ही दोस्तों आप अपना सिस्टम दो से तीन बार फोर्सफुली शट डाउन करते हो तो आपको ऑप्शन मिलेगा your PC did not start correctly और automatic could not repair your PC. तो आपको एडवांस ऑप्शंस पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरीके से ऑप्शंस देखेंगे यहाँ पर। आपको फिर से ट्रबल शूट पे जाना है यहाँ पर। अगर आप कंटिन्यू विद विंडो 10 करेंगे तो सेम प्रॉब्लम रहेगी आपको। तो यहाँ पर ट्रबल शूट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना आपको। उसके बाद फिर से आपको एडवांस ऑप्शंस का यहाँ पर ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना आपको। अब यहाँ से दोस्तों आपको छः ऑप्शंस देखेंगे। तो हमने startup सेटिंग पर क्लिक करना है यहाँ पर। उसके बाद startup सेटिंग पे यहाँ पर रीस्टार्ट का ऑप्शन है, ये देख सकते हैं आप। तो इसको क्लिक करना हमने हमने सेफ मोड में ओपन करना दोस्तों अपना सिस्टम।
उसके बाद आपको startup सेटिंग के ऑप्शंस देखेंगे तो आपको वन बाय वन आप देख सकते हैं। जैसे आप F1 करेंगे इनेबल डीबगिंग वाला ऑप्शन खुलेगा, टू से आपको दोस्तों इनेबल बूट लोडिंग खुलेगा। तो आपको यहाँ पर इनेबल सेफ मोड खोलना है, तो आपको अपने सिस्टम में F4 press करना है। ये आप देख सकते हैं इस तरीके से। जैसे मैं यहाँ पर F4 press करता हूँ रीस्टार्ट हो जाता है मेरा सिस्टम सेफ मोड में। ये आप देख सकते हैं सेफ मोड में स्टार्ट हो चुका है मेरा सिस्टम। यहाँ से आपको अपना पासवर्ड डालना है लॉगिन का। ये देख सकते हैं दोस्तों आप, इस तरीके से ब्लैक स्क्रीन टाइप की आ जाएगी आपके पास सेफ मोड में। तो आपको क्या करना है दोस्तों, कंट्रोल पैनल में जाना है सबसे पहले। यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है। तो मेरे केस में दोस्तों ये सर्च बार यहाँ पर काम नहीं कर रहा है, तो आपको विंडो आर करना है। विंडो प्लस आर का बटन आपने प्रेस करना है। इस तरीके से आपको स्क्रीन दिखेगी यहाँ पर रन कमांड की। आपको यहाँ पर कंट्रोल लिखना है इस तरीके से, ओके करना आपको। उसके बाद ये बड़ा कर देना दोस्तों, ये लार्ज आइकन्स होने चाहिए यहाँ से इस तरीके से आपको। उसके बाद प्रोग्राम एंड फीचर्स को ऑप्शन दिख रहा होगा, ये ऑप्शन, इस पर क्लिक करना आपको। अब यहाँ से दोस्तों जिस प्रोग्राम को आपने इंस्टॉल करा अभी रिसेंटली, उस प्रोग्राम के रिसेंटली इंस्टॉल करने के बाद आपको एरर फेस करना पड़ा है, तो आपको दोस्तों इस तरीके से सिलेक्ट करना उसको, और यहाँ से ये अनइंस्टॉल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट नेक्स्ट कर देना है यहाँ से। इस तरीके से आपको वो वाला प्रोग्राम जो है दोस्तों अनइंस्टॉल कर देना है जिसकी वजह से आपकी स्क्रीन में Flickering और Flashing का इशू आया है। उसके बाद आपको यहाँ से एग्जिट कर लेना है। अब आपको दोस्तों अपना सिस्टम नॉर्मल तरीके से रीस्टार्ट कर लेना है। तो यहाँ पे क्लिक करना आपको, यहाँ पे स्टार्ट का बटन है जो, उसके बाद ये ऑप्शन है यहाँ पे पावर ऑप्शंस। उसके बाद आपको अपना सिस्टम नॉर्मल तरीके से रीस्टार्ट कर देना है। यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ फिर से, और आपका जो दोस्तों welcome की स्क्रीन आ जाएगी, आपका इशू सॉल्व हो जाएगा। अगर इन दो स्टेप्स को भी फॉलो करने के बाद आपका इशू सॉल्व नहीं होता दोस्तों, तो मैं आपको तीसरा मेथड बताने जा रहा हूँ, फाइनल मेथड होगा दोस्तों। तो आपको वही करना है फिर से, तीन बार अपना सिस्टम फोर्सफुली शट डाउन करना है, ऑटोमेटिक रिपेयर की स्क्रीन लानी है फिर से आपको। अगर आप इस तरीके से लॉगिन हो पा रहे हैं तो आपको शिफ्ट का बटन प्रेस करके रखना है, स्टार्ट पे क्लिक करना आपको, उसके बाद रीस्टार्ट का ऑप्शन है यहाँ पर, शिफ्ट का बटन आपको प्रेस करके ही रखना है, रीस्टार्ट पे क्लिक करना आपको इस तरीके से, और शिफ्ट का बटन आपको प्रेस करके ही रखना है तब तक।
ये देख सकते हैं। इसके बाद आपको इस तरीके से स्क्रीन दिख जाएगी और अगर आपने तीन बार सिस्टम रीस्टार्ट करा होगा तो your PC did not start correctly आएगा। एडवांस ऑप्शंस पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप, यहीं पर ही आना आपको ट्रबल शूट का ऑप्शन है यहाँ पर, इस पर क्लिक करना है। फिर से आपको एडवांस ऑप्शंस पे जाना है यहाँ पर। अब दोस्तों यहाँ से आपको छह ऑप्शंस देखेंगे तो startup सेटिंग हमने ट्राई कर लिया यहाँ से। उसके बाद आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स पे जाना है, ये वाला ऑप्शन जो है। उसके बाद दोस्तों अनइंस्टॉल अपडेट जैसे करेंगे आप, अनइंस्टॉल लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट, इस पर क्लिक करना है इस तरीके से। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा फिर से। इस स्टेप को परफॉर्म करने के बाद दोस्तों आपका इशू जो है पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ से ये स्टार्ट हो जाएगा। 15 से 20 मिनट लगाएगा दोस्तों ये, और आपको अपना सिस्टम जो है चार्ज पे लगा के रखना है इसमें, और 10-15 से 20 मिनट लगाने के बाद ही आपका इशू जो है सॉल्व हो जाएगा जैसे ही आप अनइंस्टॉल लेटेस्ट क्वालिटी अपडेट करते हैं। तो फिलहाल दोस्तों मैं यहाँ से कैंसिल कर रहा हूँ इसको। मैं आपको अब दूसरे वही मेथड दोस्तों, अगर आपने अनइंस्टॉल क्वालिटी अपडेट यहाँ से कर लिया है ट्राई, तो वहीं पर जाना आपको। अब आपको ये अनइंस्टॉल लेटेस्ट फीचर अपडेट को भी एक बार यहाँ से क्लिक कर लेना है। वो ये जैसे ही करेंगे दोस्तों आप अनइंस्टॉल फीचर्स अपडेट, ये भी दोस्तों 15 से 20 मिनट लगाएगा, आपका इशू जो है पूरी तरीके से सॉल्व हो जाएगा। जो आपने लास्ट टाइम क्वालिटी अपडेट भी किया है दोस्तों, आपका जो डेटा है कहीं नहीं जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ, this would not affect your personal files but you will lose any changes you made to apps and settings since your most recent update. अगर आपने कोई सेटिंग वेटिंग करी होगी दोस्तों ऐप्स के अंदर वगैरह, तो वही सेटिंग चेंज होगी, आपका डेटा जो है सेफ रहेगा इस केस में। तो उम्मीद है दोस्तों आपका इशू सॉल्व हो गया होगा। हमारे इस वीडियो को लाइक करना ना भूले और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you, thanks for watching how to fix tech.